Hello guys, welcome to my YouTube channel study with Abhi. तो गाइस, इस समय यूपी बीएड की काउंसलिंग चल रही है और सभी स्टूडेंट्स जो हैं वो अपनी काउंसलिंग <clears throat> करा रहे हैं और उसके उनके रैंक के आधार पर उनको गवर्नमेंट या PRIVATE COLLEGE प्रोवाइड किया जा रहा है। देखिए, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि जो एक स्टूडेंट्स के मन में डाउट होता है जब भी वो बीएड करने जाता है कि गवर्नमेंट कॉलेज बेटर रहेगा या PRIVATE COLLEGE बेटर रहेगा, PRIVATE COLLEGE में फ़ीस क्या लगेगी और किस तरीके से कॉलेज का बिहेवियर रहेगा, डिग्री क्या कम ज़्यादा, जैसे कि मान लीजिए गवर्नमेंट डिग्री की ज़्यादा वैलिडिटी है या फिर <clears throat> PRIVATE COLLEGE ज़्यादा मान्यता है डिग्री की। तो इन सब के बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, क्योंकि जब भी, जब मैं भी बीएड करने वाला था तो मेरे मन में भी काफ़ी सारे जो क्वेश्चंस थे वो हमारे मन में इस तरीके से होते थे। तो इन सब वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। <clears throat> चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि गवर्नमेंट कॉलेज और PRIVATE COLLEGE में डिग्री की मान्यता जो है, क्या इस गवर्नमेंट डिग्री की ज़्यादा वैल्यू होती है? तो देखिए, यहाँ पे <clears throat> जो अगर आप बीएड कर रहे हैं, चाहे आप गवर्नमेंट कॉलेज से करें या फिर PRIVATE COLLEGE से करें, जो डिग्री होती है उसकी वैल्यू उतनी ही होती है, ठीक है। उसमें कम ज़्यादा की कोई बात नहीं, आपने गवर्नमेंट कॉलेज से किया है तो आपको पहले सिलेक्शन दे दिया जाएगा, पहले आपको जॉब मिल जाएगी, ऐसी कोई बात नहीं है। जो जितनी वैलिडिटी, जितनी वैल्यू गवर्नमेंट कॉलेज की है, सेम उतनी वैल्यू PRIVATE COLLEGE की है। जितना नंबर आप लाते हैं, मेन चीज़ होता है आपके मार्क्स कितने आए हैं, ये इससे मतलब रखता है, ठीक है। तो आप चाहे गवर्नमेंट कॉलेज से करें या PRIVATE COLLEGE से करें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क इस चीज़ पे पड़ेगा फ़ीस में। <clears throat> गवर्नमेंट कॉलेज और PRIVATE COLLEGE की फ़ीस में ज़मीन और आसमान का अंतर है, ठीक है। गवर्नमेंट कॉलेज में जहाँ पे आपका फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर मिला करके जो भी होगा दस पंद्रह हज़ार रुपये जो भी इससे ज़्यादा थोड़ा बहुत लगेगा, और स्कॉलरशिप भी उसमें आ जाती है। अगर नहीं भी आई तो भी आपका जो बैलेंस है वो बहुत ही कम खर्च होने वाला है, जिससे आपको अगर आप एक मीडियम क्लास फैमिली से हैं तो आप अच्छे तरीके से बीएड कर सकते हैं। आप मान के चलिए कि आपने निःशुल्क बीएड कर लिया, अगर आपकी स्कॉलरशिप आती भी है और ना भी आती है तो भी आपको कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। प्राइवेट, सॉरी गवर्नमेंट कॉलेज में आप बड़े आराम से बीएड कर सकते हैं थोड़े से पैसे में ही, ठीक है। <clears throat> तो सबसे मेजर जो डिफरेंस है गवर्नमेंट कॉलेज और PRIVATE COLLEGE में कि आपको फ़ीस जो है वो नाममात्र की गवर्नमेंट कॉलेज में आपको देनी होती है। <clears throat> वहीं बात करते हैं PRIVATE COLLEGE में, तो जो कॉलेज की फ़ीस है, ठीक है, फर्स्ट ईयर की फ़ीस आप मान के चलिए करीब इक्यावन से बावन हज़ार रुपये है, ठीक है, इक्यावन से बावन हज़ार रुपये फर्स्ट ईयर की फ़ीस है। बात करें सेकेंड ईयर की तो लगभग तीस हज़ार रुपये आपकी सेकेंड ईयर की फ़ीस है। लेकिन अभी सुनिए, ये सिर्फ इतनी ही फ़ीस आपको नहीं देनी है, उसके बाद भी जैसे आप फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेते हैं <clears throat> तो आपको बावन हज़ार रुपये लगभग आपको जो है फ़ीस देना होता है, जो कि यूनिवर्सिटी के पास जाता है, ठीक है। उसके बाद भी जब आप एडमिशन ले लेंगे फर्स्ट ईयर में, उसके बाद भी कॉलेज की फ़ीसेस होती हैं और आप उस फ़ीस को देते देते, अगर आप एक मीडियम क्लास की फैमिली से हैं तो आप उस फ़ीस को देते देते आप आ, मतलब डिप्रेशन में आ जाएँगे, आपको बहुत ज़्यादा परेशानी होगी, क्योंकि ये लोग छोटी-छोटी चीज़ों पर <clears throat> फ़ीस लेते हैं। आपको जब आप एडमिशन लेंगे बावन हज़ार देने के बाद भी आपसे करीब दो हज़ार रुपये एडमिशन के लिए और ये लेंगे, ठीक है। कोई कॉलेज देखिए जब आप एडमिशन लेने जाएंगे तो आपको बहुत प्यार से बात करेगा, वो ऐसे लगेगा कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब आप एडमिशन ले लेंगे उसके बाद से उनका सही खेल शुरू होगा। फिर से आपसे केवल एडमिशन के समय ही आपसे दो हज़ार रुपये लगभग ले लेंगे। फिर उसके बाद जब आप स्कॉलरशिप जमा करने जाएंगे उसमें भी आपसे पाँच सौ रुपये, इससे पाँच सौ, चार सौ, तीन सौ ऐसे रुपये लेंगे केवल स्कॉलरशिप फॉर्म जमा करने का, जो कि <clears throat> अन्य कॉलेजों में या मतलब कि <clears throat> इतना फ़ीस नहीं होती है, ठीक है। PRIVATE COLLEGE में आपसे इतना रुपये ले लेंगे, पाँच सौ रुपये लगभग इसके ले लेंगे। अगर आपकी स्कॉलरशिप में कोई करेक्शन भी आता है उसके लिए दोबारा आप ले जाएंगे तो करीब आप मान के चलिए एक हज़ार रुपये आपसे लेंगे, ठीक है। इसके बाद भी जो एग्जामिनेशन फॉर्म भरा जाता है, परीक्षा फॉर्म जिसको बोलते हैं, उसमें करीब आपका चौबीस सौ रुपये लगभग आपका जो है यूनिवर्सिटी की फ़ीस है, यानी कि यूनिवर्सिटी चौबीस सौ रुपये लगभग आपसे <clears throat> लेती है। उसके बाद भी जब आप इस एग्जामिनेशन फॉर्म को ऑनलाइन फिल करेंगे, चौबीस सौ रुपये इस यूनिवर्सिटी को दे देंगे। उसके बाद भी जब आप कॉलेज में जमा करने जाएंगे तो वहाँ पर भी आपसे करीब मान के चलिए आठ सौ से एक हज़ार रुपये आपसे लिए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आपको किट दिया जाएगा। किट का मतलब होता है उसमें आपकी प्रैक्टिकल फाइल रहेंगी। प्रैक्टिकल फाइल जो होगी बहुत ही पतली पतली होती हैं, उसके लिए आपसे सोलह और एक बैग दिया जाएगा आपको विद्यालय की तरफ से लगभग लगभग, और उसमें छोटी मोटी चीज़ें और भी रहती हैं। लगभग ये सब चीज़ें आपको हज़ार, मतलब कि आप मान के चलिए कि हज़ार डेढ़ हज़ार, या हमारे विद्यालय में तो सोलह सौ रुपये लिया गया था, तो इस तरीके से आप मान के चलिए कि हज़ार डेढ़ हज़ार रुपये लेंगे। उसके बाद भी जब आप, अ, उसके बाद आपसे फर्स्ट ईयर के प्रैक्टिकल के लिए पाँच हज़ार रुपये लिए जाएंगे, आपको देना ही पड़ेगा। जो आप सोच रहे हैं कि इतनी फ़ीस हम नहीं देंगे, जब आप एक बार एडमिशन ले लेंगे तो आप सारी फीसेस देंगे, ठीक है, आप अपने आप ही देंगे क्योंकि उसके अलावा कोई काम चलेगा ही नहीं, तो आपको फ़ीस तो देनी ही पड़ेगी, फ़ीस आप देंगे, ठीक है, इसलिए आपको पहले से जानकारी रखनी चाहिए। उसके बाद भी आप एडमिट कार्ड <clears throat> प्रैक्टिकल का आपने पाँच हज़ार दिया, प्रैक्टिकल के पाँच हज़ार देने के बाद आप जब एडमिट कार्ड लेंगे, एडमिट कार्ड लेने जाएंगे उस समय भी आपसे सौ दो सौ, फिर आपकी जो मार्कशीट आएगी उसमें भी आपसे सौ दो सौ रुपये लेंगे, ठीक है। ये सब तो मिनिमम फ़ीस है। अगर आप कॉलेज की जो क्लासेस हैं अगर सही से अटेंड नहीं करते तो उसमें भी वो ले सकते हैं, वो लेते भी हैं, कई कई जगह वो लेते भी हैं, ठीक है। अगर आप कॉलेज सही से अटेंड नहीं करते हैं तो ठीक है, अस्सी परसेंट से कम, अगर पचहत्तर परसेंट से अगर आप कम से परसेंट ही रहती है तो पैसे भी लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देख लिया कितनी सारी फीसें। अगर आप ये सोचें कि हम ये नहीं देंगे, ठीक है, कॉलेज वाले मांगते रह जाएंगे, हम नहीं देंगे, तो ऐसा नहीं, आपको देना ही पड़ेगा, आप विवश होकर ही देंगे इतनी फ़ीस, ठीक है। तो ये आपका लगभग जो है बावन हज़ार और प्लस पंद्रह हज़ार मान के चलिए लगभग पंद्रह हज़ार एक्स्ट्रा, तो इतना आपको फर्स्ट ईयर में देना होता है। फिर जब आप सेकेंड ईयर में फ़ीस देंगे तो सेकेंड ईयर में भी आपको इससे ज़्यादा ही लगभग जितनी फ़ीस होगी तीस हज़ार, तीस हज़ार के बाद भी आपको जो है यहाँ पे <clears throat> फीसेस देनी होंगी, करीब दस पंद्रह हज़ार रुपये एक्स्ट्रा। हाँ, तो इतनी फ़ीसें हैं। अगर आप मिडिल क्लास फैमिली से हैं, अगर आपके पास इतना बैलेंस नहीं है तो आप जो है एक साल दो साल अपना प्रिपरेशन कर लीजिए और अच्छे नंबर लाइए जिससे आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल सके, PRIVATE COLLEGE की तरफ ना ही जाएं तो ज़्यादा बेटर है, ठीक है। क्योंकि देखिए जो इस समय सूरत हाल है उत्तर प्रदेश की, वैकेंसी इतनी जल्दी आने वाली नहीं है और सरकार का जो रुख है वो सरकारी अध्यापकों को कम करना है, ना कि ज़्यादा देना है। तो अगर आप मिडिल क्लास फैमिली से हैं, आपके पास पैसे की थोड़ी सी समस्या है, तो आप जो है एक दो साल अच्छे से तैयारी कर लें, जिससे अगर, क्योंकि देखिए बीएड करना ही बड़ी बात नहीं है, बीएड के बाद भी आपको टेट, सुपर टेट आदि एग्ज़ाम भी निकालने होंगे। तो इसलिए अगर आप अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे तो आपकी टेट वगैरह की भी तैयारी हो जाएगी और आपका गवर्नमेंट कॉलेज से बीएड भी हो जाएगा, इसको ध्यान रखिएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने आपको फ़ीस तो बता ही दी, फ़ीस कितनी लगने वाली, फ़ीस मैंने आपको जुड़ा दिया है। आप मान के चलिए जितनी गवर्नमेंट की फ़ीस है, ठीक है, गवर्नमेंट की फ़ीस से आप जोड़ लीजिए, गवर्नमेंट की फ़ीस से करीब बावन हज़ार रुपये फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में करीब तीस हज़ार और इसमें आप लगभग तीस हज़ार रुपये आप एक्स्ट्रा दोनों साल का मिला के मान के चलिए, इतना आपको कॉलेज को अपने देना पड़ेगा, ठीक है। तो इतनी फ़ीस अगर आप बियर कर सकते हैं तो ही आप इसको, आप PRIVATE COLLEGE में एडमिशन ले लीजिएगा। बात करते हैं स्कॉलरशिप की, तो देखिए स्कॉलरशिप के बेस पर आप मत करिएगा अगर आप खास करके जनरल कैटेगरी से है तो, ठीक है, क्योंकि जनरल वालों की जो बात है स्कॉलरशिप की वो इस बार जो है काफ़ी निराश हुए हैं बच्चे, क्योंकि इस बार जो है स्कॉलरशिप नहीं आई, बहुत सारे बच्चों की नहीं आई, थोड़े बहुत बच्चों की आई भी है, लेकिन मेजर जो है जैसे हमारे कॉलेज में भी था तो वहाँ पे भी बहुत सारे बच्चों की स्कॉलरशिप नहीं आई थी, जिन्होंने इस बेस पर किया था कि हम अगर स्कॉलरशिप आ जाएगी तो हमारा कुछ पैसा वापस हो जाएगा, लेकिन स्कॉलरशिप नहीं आई है। करीब तीस हज़ार के लगभग या किसी का चौबीस हज़ार, बत्तीस हज़ार ऐसे ऐसे स्कॉलरशिप आती है, लेकिन इस बार जो है बहुत सारे बच्चों की स्कॉलरशिप नहीं आई है, बहुत थोड़े बच्चों की आई है, ठीक है। तो आप अगर जनरल कैटेगरी से हैं, ओबीसी से हैं तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, स्कॉलरशिप के भरोसे में बहुत मत रहिएगा, आ गई तो अच्छी बात है, नहीं आई तो फिर आपको लॉस हो जाएगा, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रख के अगर आपको लगता है कि आप मेहनत कर सकते हैं तो आप एक दो साल मेहनत करिए, या एक या दो साल के अंदर आपका ज़रूर से ज़रूर बीएड में गवर्नमेंट कॉलेज में आपका एडमिशन हो जाएगा। लेकिन ठीक है, तो आप इसको करिएगा। अगर फिर भी कोई आपके डाउट्स हैं, कोई भी प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट करिएगा, नेक्स्ट वीडियो में इस पर ज़रूर बनाऊंगा। Thanks for watching.